Hello dear student, welcome to LN online program. Myself Kapil Sen और स्वागत है आपका इस अमेजिंग पॉडकास्ट सेशन में। अब जैसे कि JEE Mains जो है वो काफी नजदीक है, काफी बच्चों के हमने बहुत सारे सवाल आ रहे होंगे कि प्रिपरेशन को किस तरीके से करना चाहिए, किस तरह से उनको जो स्ट्रेटेजी वो अपनानी चाहिए। तो इन सारे सवालों का जवाब देने के लिए आज के इस सेशन में maths expert Himanshu Khandelwal sir हमारे साथ है। स्वागत है सर इस पॉडकास्ट सेशन में आपका।
Thank you Kapil sir. जैसा बच्चा आपको पता है कि JEE Main का एग्जाम जो है वो अब काफी नजदीक है, तो आपके मन में जो सवाल है उन सवालों का जवाब देने के लिए आज हम यहाँ पे है। हम सवाल की बात भी करेंगे और साथ ही साथ कुछ चैप्टर्स में इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स होते हैं उनकी बात भी करेंगे।
ठीक है सर, तीन पैकेज जो है वो हमने रिलीज कर दिए हैं पिछले कुछ सेशन में, तो आज जो चौथा पैकेज में उसमें क्या होने वाला है एक बार आप बता दीजिए उसके बारे
बिल्कुल सर। सर चौथे पैकेज में हम नौ चैप्टर लेके आए हैं। यदि वो बच्चा नौ चैप्टर करके जाता है तो उसके तेईस सवाल होने के चांसेस है और इनमें हमने कुछ चैप्टर्स छोड़े भी है और जो चैप्टर छोड़े हैं जैसे बच्चे उसमें देख पा रहे होंगे कि एक कोनिक सेक्शन है। अब सर कोनिक सेक्शन जो है वो बच्चा बहुत टाइम लगाता है और उसके चक्कर में कई बार डेफिनेट छोड़ जाता है या कई ऐसे चैप्टर छोड़ जाता है जो आसान होते हैं, कम टाइम में होने वाले होते हैं और सवाल भी उतने ही आते हैं।
में। बिल्कुल सर, उतने आता है।
तो इसलिए हमने यहाँ पे चैप्टर्स की लिस्ट भी दी है, जैसे कोनिक सेक्शन हो गया, रिलेशन फंक्शन, एलसीडी में बच्चा तीन चैप्टर होता है तो वो सोचता है कि हर चैप्टर में छह घंटे देने चाहिए, अट्ठारह घंटे कर देता है, सवाल एक आता है।
बिल्कुल।
तो ऐसे हमने बेटा चौथे पैकेज में ये चैप्टर्स जो है वो हमने यहाँ छोड़े हैं और बाकी जो नौ चैप्टर है उनसे तेईस सवाल आने के चांसेस है सर।
चलिए सर, बहुत अच्छी बात है ये। अब कुछ चैप्टर के बारे में सर मैं बात करूंगा, उससे पहले बच्चों के कुछ क्यूरीज भी मेरे पास आई है, एक एक करके एक बार उसके बाद डिस्कस कर लेते हैं।
बिल्कुल सर। हाँ सर बताइए सर। बिल्कुल सर,
तो सर मैं ये पूछना चाहूंगा, JEE Mains में single correct plus integer type दोनों जो है वो आते हैं, तो बच्चों के मन में ये दुविधा है कि क्या strategy दोनों के लिए अलग अलग होनी चाहिए, क्या सिंगल करेक्ट ऑप्शन के लिए कुछ अलग strategy होनी चाहिए या इंटीजर के लिए अलग होनी चाहिए, या दोनों सेम है?
बिल्कुल सर। अब देखो बच्चों, आपके मन में जो चांस मतलब जो डाउट आ रहा है वो ये आ रहा है कि सर सिंगल करेक्ट सवाल करने के लिए क्या होनी चाहिए या इंटीजर करेक्ट सवाल करने के लिए क्या होनी चाहिए। मैं इसको आगे बढ़ाता हूं। सवाल कोई सा भी हो, जो सवाल सोल्व करने में हमें काम देता है सर वो कॉन्सेप्ट काम देता है।
बिल्कुल सर।
तो इससे अच्छा कि आप सवाल करने में क्या हो, सिंगल करेक्ट सवाल करने के लिए हम क्या कर रहे हैं या इंटीजर करेक्ट इंटीजर सवाल करने के लिए हम क्या कर रहे हैं, उससे बेटर है हम हमारे उस चैप्टर के कॉन्सेप्ट पे काम करें, उस पे क्लियरिटी लाए, उसको अपन और स्ट्रॉन्ग करें। क्योंकि यदि कॉन्सेप्ट अच्छे होंगे तो सवाल सर सिंगल करेक्ट हो या मल्टीपल करेक्ट हो या इंटीजर टाइप हो, कॉम्प्रिहेंशन हो, कोई सा भी सवाल हो, सवाल तो सोल्व होना ही है, उसके लिए कॉन्सेप्ट ही काम में आता है। तो बेटा कॉन्सेप्ट पे काम करें, सिंगल करेक्ट सवाल और इंटीजर करेक्ट सवाल हो, दोनों यदि कॉन्सेप्ट अच्छे होंगे तो दोनों ही सवाल हमसे बिल्कुल डेफिनेटली सोल्व होने वाले हैं।
चलो बढ़िया सर, बहुत अच्छी बात बोली आपने। और सर दूसरा बच्चों के मन में ये कि कोई स्टूडेंट जैसे एग्जाम देने गया, पूरी प्रिपरेशन के साथ जाता है वो, लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि वो जैसे मैं मैथ्स की बात करूं तो वो पेपर अगर वो डिफिकल्ट पाता है कि उसके हिसाब से ये पेपर टफ है, तो उस टाइम पे उसको कैसे मैनेज करना चाहिए, क्या करना चाहिए एग्जाम में?
बिल्कुल सर, यस सर। देखो बेटा, पहले बात तो एग्जाम में जब भी आपसे सवाल ना बने या आपको लगता है पेपर डिफिकल्ट है, तो सबसे पहले तो खुश होने की जरूरत है, क्योंकि पेपर सिर्फ आपके लिए डिफिकल्ट नहीं था, जितने भी बच्चे एग्जाम दे रहे हैं सबके लिए डिफिकल्ट था सर। आपको घबराना नहीं है, जितने सवाल हो रहे हैं उतने सवाल करना है, ना आपको कट ऑफ के बारे में सोचना है at the time of exam. आपको सिर्फ ये सोचना है कि मैं मेरी पूरी मेहनत करके एग्जाम में आया हूं, मैं उसका पूरा आउटपुट लेके जाऊंगा यहां से, चाहे से वो कितने भी सवाल बने। तो टफ सवाल जब भी आता है, टफ पेपर जब भी आता है, तो घबराए ना, जो कॉन्सेप्ट है उन पे भरोसा रखे, उसी कॉन्सेप्ट के थ्रू अपने सवालों को करे और जितने सवाल होते हैं उतने करे, क्योंकि यदि पेपर टफ आएगा तो वो सिर्फ आपके लिए टफ नहीं होगा। हमेशा इस बात को दिमाग में रखे, जितने भी बच्चे एग्जाम दे रहे हैं वो उन सबके लिए टफ होगा सर।
बिल्कुल सर, तो बच्चों को जो आए वो अच्छे से करना चाहिए।
बिल्कुल सर, यही है।
चलो बहुत अच्छी बात बोली सर। सर मैं अगर स्पेसिफिकली चैप्टर की अगर बात करूं तो जैसे इनडेफिनेट हुआ, डेफिनेट इंटीग्रेशन हुआ, इनके सब Topic wise कैसे क्या बैठे जाते हैं, क्या उनको तैयारी करनी चाहिए कि JEE Mains में क्वेश्चन वहीं से आता है, तो इसके बारे में एक बार बताइए।
बिल्कुल सर, बिल्कुल सर, बिल्कुल सर बताते हैं। देखो बेटा, इनडेफिनेट जो चैप्टर है इसमें बाय पार्ट हो गया या बेस्ड ऑन पार्ट हो गया, सब्स्टिट्यूशन हो गया, इस पे काफी साथ से सवाल आते हैं। सब्स्टिट्यूशन आप देख पा रहे होंगे कि बेसिक टॉपिक है और इसका यूज जो है वो आगे वाले चैप्टर्स में भी आता है, तो सब्स्टिट्यूशन पे ज्यादा मेहनत करें। ट्रिग्नोमेट्रिक सब्स्टिट्यूशन होता है, उस पर हमें ज्यादा मेहनत करनी चाहिए। यदि हम डेफिनेट की बात करें तो डेफिनेट में आप देख पा रहे हैं कि प्रॉपर्टी बेस्ड जो है सर वो सवाल काफी आते हैं। King property, jack property, queen property, इन पे सवाल काफी आते हैं। वालिस फॉर्मूला एक छोटा सा फॉर्मूला है, JEE Main उस पर सवाल पूछ भी लेता है, तो इन सब पे ध्यान देना चाहिए हमें। और इनडेफिनेट चैप्टर जो है ऐसा नहीं है, बच्चों को क्या लगता है ना सर कि इनडेफिनेट चैप्टर बहुत स्ट्रांग हुआ तभी जाके डेफिनेट आएगा, लेकिन ऐसा नहीं है। इनडेफिनेट चैप्टर के बेसिक कॉन्सेप्ट जो है वो डेफिनेट में काम आते हैं। तो आप इनडेफिनेट को थोड़ा कम टाइम दे और डेफिनेट को ज्यादा टाइम दे, क्योंकि इनडेफिनेट के बेसिक कॉन्सेप्ट ही आप लोगों के काम में आने वाले डेफिनेट में। तो इस तरीके से आप डेफिनेट चैप्टर को भी स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। इसके अलावा area under the curve, sir एक ऐसा चैप्टर जो मैं बोलता हूं कि चार घंटे में हो सकता है बच्चों, आपको पता है कोई फॉर्मूला नहीं है, कुछ प्रॉपर्टी नहीं है, सिर्फ ग्राफ बनाना है और एरिया निकालना है। और बेटा आपको पता, यदि आप देखेंगे तो ऑन एवरेज हर शिफ्ट में एक सवाल सर जरूर आया है एरिया अंडर द कर्व का।
बिल्कुल बिल्कुल सर।
तो बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है, कोई फॉर्मूला नहीं है, सिंपल नॉलेज चाहिए होती है इंटीग्रेशन की, सिर्फ ग्राफ बनाना होता है, बेसिक चैप्टर है, कम समय में होने वाला चैप्टर है। इस चैप्टर पे कमांड अच्छे से करके जाए, PYQ अच्छे से करे।
और ये उसी से डेफिनेट से ही लिंक है, डेफिनेट अच्छा हुआ तो
बिल्कुल बिल्कुल डेफिनेट अच्छा होगा तो मतलब कुछ अलग से नहीं करना इस चैप्टर के लिए, जो डेफिनेट में पढ़ा, जो इनडेफिनेट में पढ़ा, उसी को अपन को यहाँ पे चेंज करके बस एरिया अंडर द कर्व में लगाना है।
चेंज करके करना। बिल्कुल सर, डिफरेंशियल इक्वेशन की बात कर रहा था sir.
इसी यूनिट में सर एक अगला चैप्टर आता है डिफरेंशियल इक्वेशन।
Yes
Sir differential equation की यदि अपन देखेंगे तो मैं आपको बताता हूँ, बच्चों को जान के बड़ी हैरानी होगी, बहुत तरह के अपन डिफरेंशियल इक्वेशन सिखाते हैं, लेकिन JEE Main ने सर जो पूछा है वो लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन उनका बड़ा फेवरेट टॉपिक है। उस पे लगभग लगभग उन्होंने आप देख पा रहे हो हर साल सवाल पूछे हैं लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन पे, है ना सर। आप देख पा रहे हैं अड़तालीस सवाल आए हैं इन वाई में और एक्स में भी मिला के अपने आप देख पाएंगे तो आठ सवाल एक्स में आए हैं, मतलब लगभग सिक्सटी सवाल जो है वो linear differential linear differential equation पे आए हैं।
यस सर,
तो इस टॉपिक पे अच्छे से कमांड होनी चाहिए इस चैप्टर में।
तो हाईली हम ये मान के चले हाईली चांसेस हैं कि लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन से पूछा ही जाएगा।
और बाकी बिल्कुल सर, लगभग यदि 170 आउट 170 टोटल क्वेश्चन आए हैं पिछले पाँच सालों में डिफरेंशियल इक्वेशन में, और उसमें 60 सवाल सर सिर्फ एक सब टॉपिक से है, तो ये बहुत ज्यादा हाईली चांसेस है कि इससे सवाल आने के चांस बहुत अच्छे होंगे सर।
बिल्कुल सर। सर अगला बच्चों का ये सवाल है कि ड्यूरिंग प्रिपरेशन, मतलब जब सिलेबस खत्म हो जाता है और एग्जाम के जो बीच में जो एक दो महीने का गैप रहता है, उसमें बच्चों को जो टेस्ट देते हैं, यूनिट टेस्ट जो देते हैं, जो उनके प्रैक्टिस टेस्ट देते हैं, उनका एनालिसिस किस प्रकार से करना चाहिए?
बिल्कुल सर, बिल्कुल, हाँ बिल्कुल बिल्कुल सर। देखो बच्चों, आप जब टेस्ट देते हैं उसके बाद रिजल्ट आता है, उसके बाद पता है सर कई बच्चे सोचते हैं कि असली कहानी है कि टेस्ट दे दिया, रिजल्ट आ गया, मार्क्स देख लिया, कहानी खत्म हो गई। बच्चों कहानी यहाँ खत्म नहीं होती, कहानी उसके बाद शुरू होती है टेस्ट के एनालिसिस से।
वो तो ट्रेलर होता है।
वो ट्रेलर होता है। टेस्ट एनालिसिस बहुत जरूरी है। आपसे जो सवाल हो गए हैं उनको तो छोड़ दिया जाए, वो हो गए हैं जो पहली बार में हुआ था वो बाद में भी होगा और बार बार होगा। जो सवाल नहीं हुए हैं उनको पकड़ो, एक बार उनको फिर से सोल्व करके देखिए, और यदि हो जाते हैं तो समझिए कि एग्जाम में आप ऐसा क्या सोच रहे थे या क्या थिंकिंग अप्रोच थी जिसकी वजह से वो सवाल नहीं हो रहे थे। यदि नहीं होते हैं तो उनको अपने सॉल्यूशन देखें, फिर अटेम्प्ट करने की कोशिश करें और पैटर्न ढूँढने की कोशिश करें कि पर्टिकुलर किसी चैप्टर का कोई सवाल आ रहा है और वो उस सब टॉपिक से है, तो बार बार ऐसा तो नहीं है जैसे अपन ने बताया कि डिफरेंशियल इक्वेशन में लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। अब ऐसा तो नहीं है कि डिफरेंशियल इक्वेशन के जो सवाल आपसे नहीं हो रहे वो उसी सब टॉपिक के हैं। यदि वो उसी सब टॉपिक के हैं तो उस सब टॉपिक पे ज्यादा मेहनत करें और ज्यादा काम करें सर।
बिल्कुल बिल्कुल सर। और सर अधिकतर बच्चों के मन में ये रह जाता है कि आ, कभी भी कोई टेस्ट देने जा रहा है तो बच्चे के मन में ये है कि पूरा टेस्ट अटेम्प्ट करें, तो वो एक सीरियल वाइज चलते हैं कि पहला क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन। तो अधिकतर बच्चों के साथ ये होता है कि पूरे पेपर को अटेम्प्ट नहीं कर पाते हैं या पूरा पेपर देख नहीं पाते।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो उन बच्चों के लिए आप क्या कहना चाहेंगे, टाइम को कैसे मैनेज करें?
देखो बेटा, टाइम मैनेज करने का एक एक सेइंग होती है, practice makes a man perfect. तो सर मैं तो बच्चों को ये रिकमेंड करता हूँ जनरली, जब आप घर पे प्रैक्टिस कर रहे हैं तो टाइम बाउंड करें। मतलब यदि आप घर पे तीस सवाल करने के लिए बैठे हैं तो जो स्टैंडर्ड टाइम होता है नाइन्टी मिनट्स यदि मैथ्स के है तो उतना टाइमर लगाए और ये समझे ये आपका पेपर चल रहा है और आपको सोल्व करना है। जब आप बार बार ये प्रैक्टिस घर पे करेंगे तो एग्जाम हॉल के अंदर आपको टाइम बाउंड प्रैक्टिस या टाइम बाउंड सवाल करना कोई नई चीज नहीं लगेगी बच्चों, सेम वही चीज लगेगी जो आप घर पे कर रहे हैं। इसके अलावा कई बच्चे क्या करते हैं, ईगोइस्टिक होते हैं। जैसे मान लो मैं पहले मैथ्स करता हूं सर, अब मैंने मैथ्स करना स्टार्ट किया, बाई चांस की बात है मेरी शिफ्ट में मैथ्स का पेपर टफ आया।
अब मेरे को तो ईगो है कि मैं तो नहीं, इसमें मेरे से 20 सवाल मैं जब घर पे पेपर देता था, जब मेरे से 20 सवाल होते थे, अब मैं इसमें भी 20 करूँगा, और वो उस 20 को करने में 2 घंटे लगा दे रहा है। ये बिल्कुल सही तरीका नहीं है। आप जो स्ट्रेटेजी है पेपर देने की आपकी, आप उसे फॉलो करिए, बट यदि एट that time उसमें कुछ चेंजेस आते हैं या आपसे सवाल नहीं हो रहे हैं उस सब्जेक्ट के, या तो आप उसको छोड़ के आगे वाले पार्ट की तरफ चले जाइए। उस पर रिजिड मत रहिए, उस पर स्ट्रिक्ट मत रहिए कि नहीं नहीं मैं तो मैं इसके 20 करता था, यहाँ पे भी होंगे, हो सकता है टफ आया हो, तो आप उसको छोड़ के आगे वाले सेक्शन में चल जाइए।
बिल्कुल।
इस तरीके से एक ही टॉपिक पे या एक ही सब्जेक्ट पे रिजिड नहीं रहना है। किसी सवाल पे 15-20 मिनट लग गए हैं तो ऐसा नहीं आधा घंटा लगा दिया, क्योंकि बेटा आप आधे घंटे में एक टफ सवाल करो या 5 मिनट में एक इजी, सर मिलने तो नंबर 4 ही है बच्चों को, तो नंबर तो सेम ही मिलने हैं आप लोगों को, है ना।
बिल्कुल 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 सर, बहुत बहुत अच्छा बोला आपने, इससे काफी बच्चों को हेल्प मिलेगी।
बिल्कुल सर।
सर मैं अगर चैप्टर की बात वाप-, वापिस आऊँ तो अगले चैप्टर में मैं डिस्कस करना चाहूँगा कि वेक्टर एल्जेब्रा और थ्री डी में कौन से ऐसे सब टॉपिक है जो JEE हमेशा फेवरेट रहता है या आने के चांसेस थोड़े ज्यादा रहते हैं, इन दोनों चैप्टर के बारे में बताइए आप।
हाँ सर। हाँ सर, वेक्टर एल्जेब्रा में मेरे को जो लगता है वो डॉट प्रोडक्ट हो गया, क्रॉस प्रोडक्ट हो गया। बच्चे एसटीपी और वीटीपी जो होता है उस पर मेहनत ज्यादा करते हैं, लेकिन यदि आप देखेंगे तो डॉट और क्रॉस पे भी अच्छे सवाल आए हैं। आप देख पा रहे हैं टोटल 171 में से क्रॉस के ऊपर 50 सवाल आए हैं, तो ये एक अच्छा है। क्रॉस प्रोडक्ट, डॉट प्रोडक्ट जो बेसिक कॉन्सेप्ट है बेटा, आप उन पे मेहनत कीजिए, वीटीपी एसटीपी पे भी मेहनत कीजिए। ओवरऑल वेक्टर चैप्टर पूरा लिंक भी है सर एक दूसरे से, क्योंकि क्रॉस आएगा तो वीटीपी एसटीपी भी आएगा, तो वेक्टर चैप्टर पे आप पूरी मेहनत कीजिए।
बिल्कुल सर,
एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है और आजकल बहुत अच्छे सवाल इसमें से आ रहे हैं। सर यदि नेक्स्ट चैप्टर की बात करें जो कि हमारा थ्री डायमेंशनल ज्योमेट्री है, तो इसमें प्लेन और लाइन के बीच में जो सवाल होते हैं कि इस प्लेन के ऊपर एक पॉइंट है उसकी लाइन पे इमेज निकालो, या इस लाइन के ऊपर एक पॉइंट है उसकी प्लेन में इमेज क्या आएगी, परपेंडिकुलर डिस्टेंस वगैरह, इस तरह के सवाल बहुत फ्रिक्वेंटली पूछे जा रहे हैं। तो इस तरह के सवालों की प्रैक्टिस हमें जरूर करनी चाहिए सर।
बिल्कुल सर। अब सर चैप्टर की ही श्रृंखला में मैं एक ऐसा चैप्टर भी आपसे पूछना चाहूँगा जो काफी बच्चों को अच्छा लगता है, लेकिन अधिकतर बच्चों को थोड़ा सा दिक्कत का सामना करना पड़ता है।
बिल्कुल
मैं प्रोबेबिलिटी की बात कर रहा हूँ, तो आप प्रोबेबिलिटी की भी बताएँ और साथ में इसके बाद कॉम्प्लेक्स नंबर के बारे में बताएँ कि कौन से सब टॉपिक JEE Mains के हिसाब से टारगेट करने चाहिए बच्चों को।
बिल्कुल। अच्छा, बिल्कुल सर। देखो प्रोबेबिलिटी में आपने बताया बच्चों को लगता है कि उन्होंने जो आंसर निकाला है वो सही है, एग्जाम में जब जाते हैं फिर उसके बाद आते हैं आंसर की देखते हैं तो लगता है वो गलत था।
बिल्कुल गलत हो गया।
तो बेटा प्रोबेबिलिटी में जब भी आप सवाल करें और यदि आपसे सवाल पढ़ते ही उसका आंसर आ जाए तो एक बार दोबारा उस सवाल को जरूर देखिए, सोल्व करिए, क्योंकि वो एग्जामिनर की एक चाल होती है जिसमें आप फंस जाते हैं। तो सर जब भी मेरे को ये लगता है, मैं बच्चों को क्लास में भी बोलता हूँ कि जब भी प्रोबेबिलिटी का सवाल पढ़ते ही आंसर आ गया तो आप कॉन्फिडेंट मत होइए, उस सवाल को दोबारा ढंग से पढ़िए और दोबारा सवाल करिए। आंसर मैच आ रहा है तो लगाइए, बेफिक्र होकर लगाइए, लेकिन सवाल जरूर पढ़ना है। तो प्रोबेबिलिटी में सर जब भी सवाल आए तो उसको बड़े इत्मीनान से, बड़े ध्यान से पढ़े।
डाटा साथ के साथ लिखते जाए। और यदि अपन सब टॉपिक की बात करें बेटा, तो प्रोबेबिलिटी में जो बेस प्रॉब्लम होती है, बेस थ्योरम जो होती है, टोटल प्रोबेबिलिटी थ्योरम जो होती है, वो इंपॉर्टेंट सब टॉपिक है, उससे मैक्सिमम सवाल पूछे जा रहे हैं। या फिर बेसिक प्रोबेबिलिटी जहां पे number of favourable outcome upon total outcome जो फॉर्मूला होता है उससे सवाल पूछे जा रहे हैं।
जो फॉर्मूला।
कॉम्प्लेक्स नंबर सपनों की दुनिया में ऐसे बोलता हूं, अब सपनों की दुनिया में जाएंगे तो ज्योमेट्री इसका अच्छा खासा एक इसमें वेटेज रखता है, जो कि टू डी ज्योमेट्री से लिंक होता है, बट एक आयोटा लग के एक इमेजिनरी एक्सिस हो जाती है, तो आप उन पे ध्यान दे सकते हैं। इसके अलावा क्यूब रूट ऑफ यूनिटी और एनथ रूट ऑफ यूनिटी, ये दो ऐसे सब टॉपिक है सर जिन पे भी काफी अच्छे सवाल बन रहे हैं और काफी अच्छे सवाल आ रहे हैं, तो इन सब टॉपिक पे भी आपको मेहनत करनी चाहिए।
बहुत बढ़िया सर। और अगले मैं क्वेश्चन की बात करता हूँ, बच्चों के मन में ये भी है कि कुछ मैं सीक्रेट वाली बात करना चाहूंगा कि ये बताइए कि कम समय में होने वाले ऐसे कोई, जैसे इलेवेंथ कोई पांच चैप्टर बता दीजिए और ट्वेल्थ के भी पांच चैप्टर बता दीजिए जिनको कम समय में किया जा सकता है और JEE Mains के हिसाब से उसमें क्वेश्चन भी पूछा जाता है।
बिल्कुल सर बताइए। हाँ सर बताइए। सर यदि मैं बात करूं इलेवेंथ के पांच चैप्टर तो binomial theorem, quadratic sequence, एक स्टेटिस्टिक्स चैप्टर है जो कम समय में होता है, सवाल आ रहे हैं, हालांकि वो इस पैकेज में इंक्लूड नहीं है, बट अपने जो प्रीवियस तीन पैकेजेस है उसमें वो इंक्लूडेड है, ठीक है।
okay, quadratic sequence, उसमें जी जी
तो क्वाड्रेटिक सीक्वेंस, बीटी, स्टेटिस्टिक्स, और एक आप जो ले सकते हैं वो सर्किल ले सकते हैं। ये हालांकि कम समय में नहीं होगा बट इसके सवाल अच्छे खासे आ रहे हैं। ट्वेल्थ में यदि बात करें अपन, area under the curve, ITF, three D और इसके अलावा वेक्टर और डिफरेंशियल इक्वेशन। सर ये पांच जो चैप्टर है ये कम समय में हो सकते हैं और अच्छे सवाल इनसे आ रहे हैं लगातार।
बिल्कुल सर। अब सर अगला क्वेश्चन मेरा आपसे ये रहेगा कि मैथ्स में at the end of the day या तो फॉर्मूला ही होता है या कंसेप्ट ही होता है, लेकिन अधिकतर बच्चों को फॉर्मूला याद नहीं रह पाता, तो वो शॉर्ट नोट्स बनाने की क्या स्ट्रेटेजी को फॉलो करें ताकि ये चीज जो है अच्छी तरह से उनको याद रहे फॉर्मूला।
बिल्कुल बिल्कुल, हाँ बिल्कुल बेटा देखो आपके शॉर्ट नोट्स बने हुए होंगे, यदि नहीं बने हुए हैं तो भी अभी घबराने की बात नहीं है, पैनिक नहीं होना है। आप जब चैप्टर को रिवाइज कर रहे हैं तो चैप्टर को रिवाइज करने के बाद अपनी सब बुक्स वगैरह बंद कर दीजिए और आपको जो जो फॉर्मूले याद है वो वो सिंपल एक प्लान पेपर लीजिए और लिख के रख लीजिए। शॉर्ट नोट्स डेली, मैं तो ये रिकमेंड करता हूँ कि डेली आप एक चैप्टर के शॉर्ट नोट्स पढ़िए, सिर्फ मैथ्स के ही नहीं सर, चाहे से वो फिजिक्स भी हो सकता है, केमिस्ट्री भी हो सकता है, किसी को भी हो।
बिल्कुल सर,
पंद्रह मिनट आप किसी एक चैप्टर के शॉर्ट नोट्स पढ़िए, किसी भी सब्जेक्ट का हो, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ में से। और सर इसके अलावा पता है शॉर्ट नोट्स की एक और इंपॉर्टेंस है। अब बच्चा एग्जाम से एक दिन पहले बच्चे के पास सर नब्बे चैप्टर्स है, अब नब्बे चैप्टर तो बच्चा एक दिन में रिवाइज कर नहीं सकता, तो आप क्या कर सकते हैं, एग्जाम से एक दिन पहले उन नब्बे चैप्टर के शॉर्ट नोट्स पढ़ सकते हैं ताकि आपके फॉर्मूले दिमाग में रहे और आप एग्जाम में जब जाए तो आपको ये तो कॉन्फिडेंस रहेगा कि मैं नब्बे चैप्टर के फॉर्मूले पढ़ के आया हूं, मतलब मैं नब्बे चैप्टर के टच में हूं। ये सर तभी पॉसिबल हो पाएगा जब शॉर्ट नोट्स बने हुए होंगे। तो बेटा शॉर्ट नोट्स एक अपनी तैयारी का बहुत जरूरी हिस्सा है जो हमें काफी ज्यादा हेल्प देता है रिवाइज करने के लिए, क्विक रिवीजन के लिए, यदि मैं और प्रिसाइज बोलूं तो।
बिल्कुल सर, तो बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने आज बोला है, तो वो 100% बच्चे जो है वो फॉलो करेंगे और उनके JEE Mains की जो प्रिपरेशन वो कर रहे हैं वो चीजें फ्रूटफुल साबित होगी।
बिल्कुल sir,
तो आप आए और पैकेज के बारे में भी बताया, चैप्टर्स के बारे में बताया और जो बच्चों की क्यूरी एड्रेस की, बहुत बहुत धन्यवाद सर इस पॉडकास्ट चैनल में आने के लिए।
thank you sir.
तो बच्चों और भी इस तरह की वीडियो देखने के लिए और अपनी तैयारी को बूस्टअप करने के लिए बने रहिए allen jee चैनल पर। Thank you.